दोस्तों इंडिया बर्सेस बांगला देस के पहले टेस्ट मुकाबले के लिए टीम इंडिया की संभावित प्लेंग लेबन घोसित हो चुकी है इस प्लेंग लेबन में रोईस सर्मा ने बिराट कोली जस्परीद बुमरा समेत नो खुंखार खिलाडियों को सामिल किया है जो बांगला देसी टीम को पूरी तरह से धेर कर सकते हैं तो दोस्तों क्या होने वाली टीम इंडिया की पूरी प्लेंग लेबन बताएंगे आपको इस वीडियो में लेकिन उससे पहले दोस्तों आप लोग रोईस सर्मा और बिराट कोली में किसे ज़्यादा खतरनाक बले बाज मानते हो नीचे कमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं टीम इंडिया के ओपनर्स की टीम इंडिया के लिए ओपनिंग करते होई नजर आएंगे कप्तान रोई सर्मा और यससवी जैसवाल वहीं दोस्तों नमबर 3 पे सुबन गिल ने अपनी जगाह टीम में बनाई है दोस्तों मिडिल ओडर में नमबर 4 पे बिराट कोली, नमबर 5 पे केल रहुल और नमबर 6 पे रिसब पन को टीम में सामिल किया गया है जो विकेट कीपिंग भी करेंगे वहीं दोस्तों अगर बात करें टीम इंडिया के आल राउंडर्स की तो नमबर 7 पे जड़ेजा, नमबर 8 पे अक्छर पटेल और नमबर 9 पे असबीन को प्लेइंग लेबिन में सामिल किया गया है उसके बाद दोस्तो अगर बात करें टीम इंडिया के थेज गेन बाजो की तो नमबर 10 पे बुमरा और नमबर 11 पे आकास दीप को प्लेइंग लेबन में जगाह दी गई है तो दोस्तो बांगला देश के खिलाब पहले टेश्ट मुकाबले में यही हो सकती है टीम इंडिया की फाइनल प्लेइंग लेबन दोस्तो आपकी हिसाब से इस प्लेइंग लेबन में कोई बतला होना चाहिए या नहीं आप लोग नीचे कमेंट करके जरूर बताएं और दोस्तो ऐसे क्रिकेट की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए वीडियो को लाइक सेर और चैनल को सबस्क्राइब करना बिलकोल न भोलें